देखिए गाइस, Analysis शुरू करने के पहले मैं मिड कैप निफ्टी के इस चार्ट को दिखाते हुए आपको कुछ समझाने की कोशिश करता हूं। अगर आप यहां पे ये मिड कैप निफ्टी का चार्ट देखेंगे तो सेवेंथ नवंबर, आज है फोर्टीन्थ नवंबर और अब मार्केट ओपन होगा 18 नवंबर को सीधे। तो सेवेंथ नवंबर से अगर देखा जाए तो मार्केट गिरा है, गिरा है, गिरा है, गिरा है, गिरा है, आज भी कहीं ऊपर नहीं चढ़ा है। और 18 नवंबर ऑलमोस्ट मान के चलिए कि 10 दिन तक, क्योंकि मार्केट बीच में बंद भी हो रहा है, तो मान के चलिए कि 10 दिन तक मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग, मतलब जिन लोगों ने यहां पे सेल किया है मार्केट को, उन लोगों ने अभी तक अपनी पोजीशन कैटेगोरिकली बहुत ढंग से क्लोज नहीं की है। तो अब इससे क्या समझ में आता है कि 10 दिन तक मार्केट सिर्फ सेल ही होता जा रहा है, गिरता ही जा रहा है, गिरता ही जा रहा है, गिरता ही जा रहा है। हालांकि मार्केट में ओपन सेशंस कम रहे हैं, लेकिन ओवरऑल मार्केट गिरता जा रहा है। अब इस सिचुएशन में बात यह समझ में आती है कि कहीं ना कहीं आपकी इस सिचुएशन पे जिन लोगों ने सेल करके रखा है उन लोगों की प्रॉफिट बुकिंग आनी पेंडिंग है। एक दिन मार्केट होल्ड कर गया क्योंकि बहुत लोगों के स्टॉप लॉस खाने थे। हम लोगों ने कल डिस्कस भी किया था। कल देखिए मैंने शॉर्ट में भी डाला था, रील के रूप में भी डाला था और आपको ओवरऑल Analysis में भी बताया था कि मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके सिर्फ फ्लैट क्लोजिंग देगा और स्टॉप लॉस खाएगा। अब जाके देख लीजिए मार्केट में पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर मैं निफ्टी की बात करूं, Bank Nifty की बात करूं या आपके मिड कैप निफ्टी की बात करूं, सेम वही एग्जैक्ट डिट्टो सिचुएशन हुई, ऊपर नीचे ऊपर नीचे फ्लैट क्लोजिंग, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे फ्लैट क्लोजिंग। और ये लाइंस को भी ध्यान रखिए, मैंने कल ही मार्क करके रखी थी, आज मैंने मार्क नहीं की है। और देखिए ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे फ्लैट क्लोजिंग, लाइंस को भी मार्क करके रखा कीजिए क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वहीं से मार्केट रिवर्स करता है। तो देखिए आपने क्या सीखा यहाँ पे कि मार्केट दो दिन से नीचे जा रहा था, आपको लगेगा मार्केट फ्लो में गिर जाएगा तो वो भी आपका स्टॉप लॉस खाएगा, ऊपर चला जाएगा आपको लगेगा तो वहां भी आपका स्टॉप लॉस खाएगा। तो इस तरीके से मार्केट स्टॉप लॉस खाता है। लेकिन अब यहाँ पे जो हम चर्चा कर रहे थे, डिस्कस ये कर रहे थे कि मार्केट तीन चार दिन से लगातार क्या है, बेरिश हो चुका है, गिरता जा रहा है। अगर हम मिड कैप निफ्टी की बात करें चार पांच दिन से गिरता जा रहा है। निफ्टी की बात करें तो गिरा, बीच में एक दिन एक अटेम्प्ट आया था ऊपर जाने का, लेकिन ये अटेम्प्ट था कि प्रॉफिट बुकिंग नहीं थी, मतलब जिन लोगों ने यहां सेल किया है वो लोग अपना प्रॉफिट नहीं बुक किए थे, बल्कि एक अटेम्प्ट आया था। मैंने आपको पिछले Analysis में भी बार बार बताया है कि जब मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो एक बार रिट्रेस करके एक लेवल पे आएगा और यहां से रिटेस्ट करके ऊपर भागने की कोशिश करेगा। तो यहां पे एक्चुअली जो बाइंग हुई थी इस ग्रीन कलर की कैंडल पे, मैं आपको जूम करके दिखाता हूं किस ग्रीन कलर की कैंडल की मैं बात कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं इस ग्रीन कलर की कैंडल पे, Analysis भी जाके देख लीजिएगा पिछली। यहां पे अटेम्प्ट आया था बायर्स के द्वारा कि मार्केट को ऊपर ले जाने की कोशिश करेंगे, हालांकि ऊपर नहीं जा पाया मार्केट में क्योंकि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर बहुत ज्यादा था और सेलिंग प्रेशर आपको अभी तक दिख रहा है। तो यहाँ पे जिन लोगों ने, मान लीजिए मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूं, लिटरली ये बात नहीं बोल रहा हूं, प्लीज जाके कमेंट ये मत करने लगेगा सर ये क्या होता है, ऐसा थोड़ी ना होता है, एक्सपायरी भी तो होती है, ये सब मैं बात नहीं कह रहा हूं। मैं आपको सिर्फ सिखाने के लिए आपको एक बात बता रहा हूं कि मान लीजिए आपने यहाँ पे दो सौ रुपए का ऑप्शन बाई किया था पुट, अब मार्केट जब इतना नीचे आ गया है तो आपको दो सौ रुपए का ऑप्शन कितना दिख रहा होगा। मान लीजिए कि मार्केट यहां से आपने सेल किया, नौ सौ, एक हजार पॉइंट नीचे गिर गया, तो मान लीजिए आपको 500 पॉइंट का प्रॉफिट दिख रहा है, 700 रुपए का वो ऑप्शन दिख रहा है। अब मुझे आप ये बताइए कि इतना ज्यादा प्रॉफिट के बाद क्या आप ये नहीं ट्राई करेंगे कि मार्केट एक इंपॉर्टेंट लेवल पे खड़ा है तो क्या होल्ड करके बैठे रहेंगे और प्रीमियम देते रहेंगे मार्केट को? नहीं, यहाँ पे आप अपनी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। सेम सिचुएशन बड़े इंस्टीट्यूशंस की भी यहाँ आएगी कि मार्केट एक इंपॉर्टेंट लेवल से गिर रहा है और लगातार गिर रहा है और होल्ड कर रहा है किसी इंपॉर्टेंट लेवल को। अब ये इंपॉर्टेंट लेवल है, मैं बार-बार कहता हूं कि जिस तरीके से मार्केट चढ़ता है उसी तरीके से मार्केट गिरने की भी बहुत बार कोशिश करता है, मिरर इमेज की क्रिएट करता है और जहां जहां पे मार्केट रुका है वहीं वहीं पे मार्केट रुकने की भी एक कोशिश करता है। तो अब यहां पे रुकने की एक कोशिश हो सकती है और रुकने की क्योंकि कोशिश हो सकती है तो यहां पे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस क्या करेंगे, अपनी पोजीशन निकालेंगे और प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। तो यहां पे इस चीज का आपको ध्यान देना है कि 4-5 दिन से मार्केट गिरता आ रहा है, अब कहीं ना कहीं आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। कल छुट्टी है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। अब मार्केट सीधा 18 तारीख को खुलेगा मंडे को, तो इतने दिन में हो सकता है कोई न्यूज आ जाए, मार्केट बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन खुल जाए, उसकी सिचुएशन भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर मार्केट फ्लैट खुलता है तो देयर इज हाई प्रोबेबिलिटी कि मार्केट अब एक अटेम्प्ट करेगा ऊपर जाने का। ऊपर जाने का अटेम्प्ट करेगा कि नहीं वो बात पता नहीं, लेकिन जिन लोगों ने यहां बाई करके रखा है पुट, वो लोग अपना सेल करेंगे, मतलब अपनी पोजीशन को सेल करके प्रॉफिट अपने हाथ में लेने की यहाँ पे कोशिश करेंगे, क्योंकि अचानक से मार्केट और नीचे चला जाएगा उसकी प्रोबेबिलिटी कम है और इंपॉर्टेंट लेवल पे खड़ा है, इसका मतलब है यहाँ कंसोलिडेशन होगा, तो कंसोलिडेशन में वो अपना प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश कहीं ना कहीं कर सकते हैं। तो आने वाले हफ्ते में 1 2 3 दिन हो सकता है मार्केट आपको थोड़ा ऊपर जाते हुए दिखे, 23,800, 23,750 इन सब लेवल पे निफ्टी आपको देखने को मिल सकता है और फिर नीचे गिरने की कोशिश हो सकती है, थोड़ा कंसोलिडेशन देखने को मिल सकता है अगर फ्लैट खुलता है। मंडे की बात करें तो अगर फ्लैट खुलता है तो कहीं ना कहीं कंसोलिडेशन हो सकता है, लेकिन अगर गैप अप या गैप डाउन खुल जाएगा तो सिचुएशन अलग हो जाएगी। देखिए मैं बार-बार आपको ये बात बताता आया हूं कि अगर आपको अच्छे ट्रेड्स लेने हैं तो सिर्फ एनालिसिस से काम नहीं बनेगा। मैं डेली एनालिसिस करके देता हूं, मैं डेली ये लाइन मार्क्स करके मार्क करके आपको दे देता हूं। क्या आप फिर भी प्रॉफिट बना पाते हैं? कुछ लोग बना लेते होंगे और कुछ लोग नहीं बना पाते होंगे। और जब मैं बार-बार आपको ये बात बताता हूं कि जब आप लॉस लेते हैं तो आप एक हजार रुपए का लॉस लेंगे और जब आप प्रॉफिट लेंगे तो तीन सौ रुपए का प्रॉफिट, चार सौ रुपए का प्रॉफिट, और कहेंगे आज अच्छा दिन था, गुड, अच्छा दिन था। लेकिन जिस दिन लॉस ले रहे हैं वो बुरा दिन इसलिए बन जाता है क्योंकि उस दिन आप बहुत बड़े लॉस लेते हैं। अगर उस दिन आप तीन सौ रुपए जिस दिन प्रॉफिट कर रहे हैं उसके अगले दिन आप डेढ़ सौ रुपए का लॉस लेंगे तो वो दिन भी अच्छा कहलाएगा। लेकिन वो दिन आपका अच्छा इसलिए नहीं होता है क्योंकि आप एक हजार का लॉस देते हैं। उसका क्या उपाय है, क्या सुझाव है? देखिए मैंने बार-बार आपको बताया कि दिन में लिमिटेड नंबर ऑफ ट्रेड्स लेना शुरू कीजिए और दिन को रेड में क्लोज करना शुरू कीजिए। ये मत सोचिए कि चार सौ रुपए का लॉस हुआ है तो मैं इसको रिकवर करूंगा। रिकवर करने बैठ गए तो मार्केट आपका रिकवर करने के बजाय और ले जाएगा पैसा, रिकवर करने मत बैठिए। इसीलिए मैं बार-बार कहता हूं कि psychology is the most important point in trading.
Trading Analysis करना बहुत आसान है, मेरी Analysis देख के आप कल अगले दिन ट्रेड लेने बैठ जाएंगे, आपको प्रॉफिट भी हो जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए आपको प्रॉफिट नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा क्योंकि आपका दिमाग अभी भी कमजोर है। इसलिए हमने सात घंटे, सात घंटे बोले हैं, लेक्चर दिया है, point to point to point बताया कि साइकोलॉजी को कैसे स्ट्रॉन्ग करना है, ट्रेड लेने के पहले कैसी साइकोलॉजी होनी चाहिए, ट्रेड लेने के बाद कैसी साइकोलॉजी होनी चाहिए, ट्रेड लेते टाइम कैसी साइकोलॉजी होनी चाहिए, इन सारी बातों को मैंने बताया है। सात घंटे का लेक्चर है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Trading Psychology वाली क्लास का। प्लीज अगर आप शुरुआती ट्रेडर हैं, मैं और कुछ आपसे निवेदन नहीं करता हूं, डेली Analysis देखा कीजिए, मेरी बातों को गौर फरमाया कीजिए, कॉपी पेन लेके नोट किया कीजिए, और थोड़ा सा पैसा है और लॉन्ग टर्म में सोचते हैं कि ट्रेडर बनना है तो क्लास ले लीजिएगा। साइकोलॉजी वाली क्लास इज वेरी इंपॉर्टेंट, और कोई क्लास लीजिए ना लीजिए। सबसे पहला काम है Trading Psychology अपनी मजबूत कीजिए, आपको कुछ और आए ना आए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उस पर जरूर फोकस कीजिएगा। हाँ तो देखिए, हम जैसे डिस्कस कर रहे थे कि मार्केट कई दिन से लगातार नीचे आ रहा है, अब कहीं ना कहीं ऊपर जाने की कोशिश हो सकती है। ट्रेड कैसे लेना है, देखिए पांच मिनट के अगर टाइम फ्रेम पे चलें तो देखिए आज जो हमने डिस्कस किया था, मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी आपको यह बात बताई कि जैसा हमने डिस्कस किया था मार्केट वैसे ही किया। अब आप ये कह सकते हैं सर आपको पता कैसे, बहुत सारे लोग ये बार बार पूछते हैं, अरे आपने तो एकदम अच्छी Analysis कर दी सर, आपको पता कैसे होता है मार्केट में होने क्या वाला। देखिए मुझे जो भी पता होता है मैं यहाँ पंद्रह बीस मिनट बोल के आपको बता देता हूं, कोई नई बात नहीं है, कोई छुपा के नहीं रखा हूं, जो करता हूं आपके सामने करता हूं, जो लॉजिक बताता हूं कि मार्केट ये करेगा, क्यों करेगा, वो आपके लिए मैं बता देता हूं, सो that आगे जब सिचुएशन हो, जब मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूं या मैं अवेलेबल नहीं हूं या आप अपने अनुसार Analysis कर रहे हैं, तो आपको भी वो लॉजिक याद आए। हमेशा याद रखिए, मेरी बातें सुनने से आप भूल जाएंगे, नोट करके रखने से हमेशा याद रहेगी। तो हमेशा एक कॉपी पेन ले लीजिए, एक, इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं एक कॉपी बनाइए, इट इज बिग डील। आप यहाँ करोड़पति बनने आए, आप पांच पांच रुपए की कॉपी नहीं खरीद सकते हैं, थोड़ी मेहनत नहीं कर सकते, पांच मिनट की मेहनत नहीं कर सकते, करनी पड़ेगी। एक कॉपी लीजिए और डेली जो मैं बकबक कर रहा हूं ना, वो बकबक सुनिए ही मत, नोट कर लीजिए। दो मिनट लगते हैं नोट करने में, सिर्फ दो मिनट, कि भैया दो दिन से लगातार मार्केट नीचे जा रहा है, हो सकता है अगले आने वाले दिनों में कुछ स्टॉप लॉस खाने की कोशिश करे और साइडवेज हो जाए, क्योंकि सबके स्टॉप लॉस खा सकता है वहां पे मार्केट, क्योंकि कई दिन से नीचे आता जा रहा है। तो ये सारी बातें अब आपको नोट करनी है। अब आज मैंने क्या बताया, मैंने ये बताया कि कई दिन से अगर मार्केट नीचे जा रहा है और एक भी दिन प्रॉफिट बुकिंग नहीं आई है, मतलब ऊपर की तरफ मार्केट नहीं गया, तो देयर इज हाई प्रोबेबिलिटी कि मार्केट ऊपर जाएगा। और जब ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी है तो हमें क्या करना है, ऊपर की तरफ ट्रेड लेना है। ऊपर की तरफ ट्रेड कब लेना है, ऐसे ही नहीं मार्केट खुला और ऊपर की तरफ ट्रेड ले लिए, नहीं, ऊपर की तरफ ट्रेड हमें तब लेना है जब मार्केट दिखाए कि ऊपर जाना है। मार्केट कब ऊपर दिखाएगा, जब हमारे इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक करेगा। तो सिंपल सा फंडा है, देखिए आपको एक डायरेक्शनल व्यू बनाना है, उस डायरेक्शन में मार्केट जाता है तो हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे फुल क्वांटिटी में, उसके अगेंस्ट मार्केट जाते हुए हमें दिखाता है तो आइदर छोटा स्टॉप लॉस लेंगे और ऑपोजिट डायरेक्शन, हमारे व्यू के ऑपोजिट डायरेक्शन में मार्केट जा रहा है तो हाफ क्वांटिटी में ट्रेड लेंगे। यही तो फंडा है, यही तो करना है। लेकिन मार्केट कहीं भी खुल जाता है और रैंडम हमारे दिमाग में कुछ बैठा हुआ है कि कहीं भी ट्रेड लेना है, वो काम नहीं करना है। तो अब देखिए हमने डिस्कस किया था साइडवेज हो जाएगा मार्केट, वेरी गुड, साइडवेज हो गया, इंपॉर्टेंट लेवल से मार्केट ब्रेकआउट ऊपर नीचे करेगा, देखिए ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। ये हुआ हमारे निफ्टी में, मिड कैप निफ्टी देखिए चेक कर लीजिएगा कहां से मार्केट रिवर्स किया है, ऊपर से नीचे आया, यहां से देखिए पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ ऊपर भागा। निफ्टी, Bank Nifty की बात कर लें, नीचे से ऊपर गया, पिन पॉइंट एक्यूरेसी से नीचे आया है, नीचे गया, पिन पॉइंट एक्यूरेसी नहीं, थोड़ा सा ऊपर नीचे हुआ है, ऊपर भागा है, लेकिन लेकिन साइडवेज ही मार्केट क्लोजिंग दिया है। आगे ट्रेड कैसे लेना है, जैसे हमने बताया कि कई दिन से मार्केट नीचे जा रहा है, तो अब क्या करना है, अब ऊपर की तरफ ट्रेड लेने की कोशिश करनी है। कहां से हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं, जब फ्लैट खुलेगा। अगर बड़ा गैप अप या गैप डाउन खुल गया तो मार्केट फिर एक साइड का मोमेंटम दे सकता है। क्यों, देखिए बात को समझिए, मैं आपको समझाने की निफ्टी में कोशिश करता हूं क्यों एक साइड का मोमेंटम आ सकता है। अब देखिए कई दिन से मार्केट नीचे ही नीचे ही नीचे ही जा रहा है, अगर मार्केट कहीं भी नीचे खुल गया, गैप अप गैप डाउन के साथ खुला, तो बताइए मुझे, मैंने आपको शुरुआत में एग्जांपल दिया था, आपने दो सौ रुपए का पुट बाई किया हुआ है, सात सौ रुपए आपको दिख रहे हैं। अभी मार्केट अचानक से वीकेंड के बाद सात सौ की जगह नौ सौ पे खुलता है, आपको बड़ा प्रॉफिट दिखेगा ही नहीं, आपको बड़ा प्रॉफिट दिखेगा। और इस बात का ध्यान रखते हुए कि इंपॉर्टेंट लेवल के नीचे खुल रहा है, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, मार्केट में तुरंत प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, क्योंकि बड़ा प्रॉफिट अचानक से लोगों को दिखेगा। तो अगर मार्केट कहीं भी गैप डाउन खुल जाता है तुरंत प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। और अगर पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो, ऊपर की तरफ ट्रेड ले लीजिए, भागेगा मार्केट, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ रिवर्सल आने के चांसेस बनते हैं। तो मार्केट अगर कहीं गैप डाउन खुल जाता है तो नीचे आने की मार्केट तुरंत कोशिश, ऊपर जाने की मार्केट तुरंत कोशिश करेगा, पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो, ऊपर की तरफ ट्रेड। अगर मार्केट कहीं ऊपर खुल जाता है, अब बताइए फिर से वही बात, आप कई दिन से होल्ड करके रखें, आपके पास सौ करोड़ रुपए बैठे हुए हैं, भाई आपके पास बहुत पैसे हैं, आप मतलब इंस्टीट्यूशंस, इंस्टीट्यूशंस के बाद बहुत पैसे हैं, उन्हें यहाँ पे प्रॉफिट दिख रहा था सात हजार करोड़ का, यहाँ पे मार्केट ऊपर खुल जाता है उन्हें दिखने लगता है पांच हजार करोड़ का प्रॉफिट। तो यहाँ पे जब उन्हें लॉस दिख रहा है, दो हजार करोड़ का कम नुकसान दिख रहा है, फायदा कम दिख रहा है, तो वो ट्राई करेंगे भाई सौ करोड़ और लगाओ और मार्केट को नीचे लाओ, मार्केट को नीचे लाएंगे। तो अगर मार्केट कहीं ऊपर खुल जाता है तो उन्हें उतना प्रॉफिट तो एटलीस्ट चाहिए ना जितना वो पिछले दिन दिख रहा था, तो मार्केट को तुरंत नीचे लाने की कोशिश करेंगे। तो अगर मार्केट बहुत ऊपर खुल जाता है और पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक करता है तो नीचे की तरफ तुरंत ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब देखिए अगर मार्केट फ्लैट खुलता है, जिसके चांसेस थोड़े से कम मुझे दिखते हैं, क्यों? क्योंकि चार दिन का वीकेंड बन रहा है, तो इसलिए हो सकता है मार्केट कहीं ना कहीं गैप अप या गैप डाउन खुल जाए। लेकिन अगर फ्लैट खुल ही जाता है तो क्या हमारा हमारी एक्सपीरियंस क्या कह रहा है, हमारी अंडरस्टैंडिंग क्या कह रही है, दो चीजें कह रही है। मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करेगा, लेकिन सीधे सीधे हो सकता है मार्केट ऊपर जाने की कोशिश ना करे, तो इंपॉर्टेंट लेवल मार्क कर लीजिए नीचे की तरफ। नीचे की तरफ देखिए पहले हम तेईस हजार चार सौ निन्यानवे मतलब तेईस हजार पांच सौ का इंपॉर्टेंट लेवल मार्क रखे, करके रखे थे, लेकिन क्योंकि अगर मार्केट को ऊपर जाना भी होगा तो देयर इज अ प्रोबेबिलिटी कि मार्केट थोड़ा सा ज्यादा नीचे जाके ऊपर घूमेगा, सो दैट जिसको नीचे की तरफ एंट्री बनानी है ना वो एंट्री बना ले, और एंट्री बनाने के बाद ऊपर स्टॉप लॉस लगा दे, स्टॉप लॉस लगा दे तो मार्केट घूम के स्टॉप लॉस खाते हुए ऊपर भागे। तो आपको ध्यान रखना है मार्केट हो सकता है थोड़ा ज्यादा नीचे तक जाए, तो इंपॉर्टेंट लेवल मार्क कर लीजिए, आपका हो जाएगा तेईस हजार चार सौ पचहत्तर, 23,475 आपका इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। देखिए यहाँ 23,475 पे कोई भी कैंडल नहीं टकरा रही है, मैं फिर भी लाइन लगा रहा हूं। क्यों? क्योंकि मेरी अंडरस्टैंडिंग ये कहती है कि मार्केट को अगर रिवर्स करना होगा ना तो यहां से एग्जैक्टली रिवर्स नहीं कर जाएगा तेईस हजार पाँच सौ से, वो थोड़ा सा डीप जाएगा और लोगों को ये दिखाएगा कि मार्केट नीचे जाने वाला है और वहां से फिर रिवर्स करेगा। तो पहले हो सकता है 23,475 तक मार्केट आए और उसके बाद रिवर्सल करने की कोशिश करे। अगर फ्लैट खुलता है 23,475 पे एक ग्रीन कलर की 15 मिनट की कैंडल बनाता है, तुरंत ऊपर की तरफ ट्रेड लीजिएगा क्योंकि मार्केट ऊपर भागने की कोशिश कर सकता है, कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है और सीधे निकलने की कोशिश करता है तो देखिए सीधे निकलते टाइम कौन सा हमारे इंपॉर्टेंट लेवल है, जहां सबसे ज्यादा कैंडल्स भिड़ी हैं वो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। कहां है सबसे ज्यादा कैंडल्स, देखिए आपके सामने मार्क कर रहा हूं, सबसे ज्यादा कैंडल्स आपकी हो जाती हैं ये लेवल, थोड़ा सा नीचे है, थोड़ा सा और नीचे, थोड़ा सा ऊपर, हाँ थोड़ा सा बस, दिस इज इट 23,600। देखिए राउंड फिगर भी आ गया। मैंने इधर नहीं देखा था कि राउंड फिगर आ रहा है कि नहीं, मैंने बस कैंडल को ध्यान में रखते हुए मार्क कर दिया। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है 23,600 के ऊपर एक 15 मिनट की कैंडल एस्टेब्लिश करता है, उस कैंडल का हाई ब्रेक हो, ऊपर की तरफ ट्रेड हम ले सकते हैं। सो सिंपल सा सिचुएशन है, मार्केट इस रेंज में खुलता है, ऊपर नीचे करता है, कोई ट्रेड लेने की आवश्यकता नहीं है। अभी होगा कि नहीं साइडवेज मुझे नहीं पता, क्योंकि चार दिन बाद खुला है तो Stochastic RSI लगा के बैठने की अभी आवश्यकता नहीं है। हो सकता है मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर जाने की कोशिश कर जाए एक डायरेक्शन में। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है नीचे निकलता है तो हाफ क्वांटिटी में नीचे की तरफ ट्रेड लीजिएगा। अगर 23,475 के नीचे 15 मिनट की कैंडल क्लोज करता है, उस कैंडल का लो ब्रेक करता है, तो ही हम हाफ क्वांटिटी में ट्रेड लेंगे। जैसे मैंने पहले बताया कि हमारा डायरेक्शनल व्यू अब ऊपर की तरफ बन रहा है, तो अगर मार्केट नीचे निकलता है तो हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लेने की कोशिश कीजिए, वरना अटेम्प्ट यहाँ ये करना है कि 23,475 के लगभग से मार्केट अगर ग्रीन कलर की यहाँ कैंडल बनाता है तुरंत ऊपर की तरफ ट्रेड, क्योंकि मार्केट में एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी और मार्केट ऊपर भागने की कोशिश करेगा। 23,600 के ऊपर 15 मिनट की कैंडल बनाए और उसके हाई को ब्रेक करे तो ऊपर की तरफ फुल क्वांटिटी में ट्रेड लिया जा सकता है। ऊपर खुलता है तो नीचे आने की कोशिश करेगा, नीचे खुलता है तो ऊपर आने की कोशिश करेगा, ऊपर की तरफ ट्रेड, ऊपर खुलता है नीचे आने की कोशिश करेगा, नीचे की तरफ ट्रेड हमें लेना है। Bank Nifty देख लेते हैं, जल्दी जल्दी देखते हैं क्योंकि Bank Nifty में अब ज्यादा लोग ट्रेड लेने की कोशिश शायद ना करें क्योंकि वीकली एक्सपायरी खत्म हो गई है। इसमें सिचुएशन वही बनेगी, ऊपर खुलेगा नीचे आने की कोशिश करेगा, पहले पंद्रह मिनट की कैंडल लो ब्रेक हो, नीचे की तरफ ट्रेड, नीचे खुलता है और ऊपर आने की कोशिश करता है तो पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो, ऊपर की तरफ ट्रेड। अगर फ्लैट खुलता है इस रेंज में ट्रेड लेने की आवश्यकता नहीं है। मार्केट ऊपर निकलता है फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड फोर्टी के ऊपर निकलता है, पंद्रह मिनट की कैंडल एस्टेब्लिश करता है और उस कैंडल के ऊपर निकलता है तो हम ऊपर की तरफ फुल क्वांटिटी में ट्रेड ले सकते हैं क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग आई नहीं है। तो हो सकता है मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करे, फ्लैट खुलता है नीचे आने की कोशिश करता है तो नीचे की तरफ इंपॉर्टेंट लेवल मार्क कर लीजिए। नीचे की तरफ आपका इंपॉर्टेंट लेवल अभी के लिए बनता है 49,900। क्यों? क्योंकि फोर्टी नाइन, फिफ्टी थाउजेंड जो आपका लेवल है वो कई बार हिट कर चुका है और जैसे मैंने बताया कि मार्केट को अगर ऊपर जाना भी होगा तो पहले थोड़ा डीप नीचे जाएगा, थोड़ा ज्यादा नीचे जाएगा, उसके बाद रिवर्सल करने की कोशिश करेगा, क्योंकि उसे करना यह है कि जो पुट बायर्स हैं जो नीचे की तरफ ट्रेड लेना जाना है उनको ट्रैप करने की कोशिश करेगा। तो पचास हजार के नीचे थोड़ा निकलेगा, सबको लगेगा अरे मार्केट नीचे जा रहा है, नीचे की तरफ ट्रेड एस्टेब्लिश कर देंगे, एग्जीक्यूट कर देंगे, मार्केट पे थोड़ा और नीचे जाकर रिवर्स कर जाएगा।
तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है 49,900 के लगभग अगर 15 मिनट की ग्रीन कलर की कैंडल बने तो ऊपर की तरफ हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ऊपर खुलता है नीचे आएगा, नीचे खुलता है ऊपर जाने की मार्केट कोशिश करेगा। लॉजिक मैं समझा सक चुका हूँ। मिड कैप निफ्टी में भी सेम सिचुएशन बनती है। इंपॉर्टेंट लेवल थोड़ा ज्यादा नीचे मार्क कर लीजिए, 12,000 का मार्क कर लीजिए, 12,000 एक इंपॉर्टेंट लेवल है, इस लेवल को हटा दीजिए, 12,000 इंपॉर्टेंट लेवल है। मार्केट फ्लैट खुलता है 12,000 के नीचे निकलता है तो हाफ क्वांटिटी में नीचे की तरफ ट्रेड लेंगे, वरना 12,000 से एक रिजेक्शन आ सकता है। 15 मिनट की ग्रीन कलर की कैंडल बने तुरंत ऊपर की तरफ ट्रेड लीजिएगा। फ्लैट खुलता है मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे करने की कोशिश कर सकता है। हमें Stochastic RSI लगाने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि मार्केट कहीं एक डायरेक्शन में ऊपर की तरफ भागने की भी कोशिश कर सकता है। ऊपर की तरफ इंपॉर्टेंट लेवल मार्क कर लीजिए, जहां सबसे ज्यादा कैंडल्स नहीं है, सबसे ज्यादा कैंडल्स मुझे दिख रही हैं कहीं 12,150 के लगभग, 12,150 के लगभग अगर इसके ऊपर 15 मिनट की कैंडल एस्टैब्लिश करता है और उसके हाई को ब्रेक करता है तो ऊपर की तरफ ट्रेड ले लीजिएगा। अगर मार्केट ऊपर खुलता है नीचे आने की कोशिश करेगा, पहली 15 मिनट की कैंडल का लो ब्रेक हो नीचे की तरफ ट्रेड, मार्केट नीचे खुलता है और पहली 15 मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो ऊपर की तरफ हम ट्रेड ले सकते हैं मिड कैप निफ्टी में। So these are the only scenarios जो हो सकते हैं निफ्टी में, मिड कैप निफ्टी में, Bank Nifty में। मैं आगे चल के सेंसेक्स की भी अब Analysis करना शुरू करूंगा क्योंकि सेंसेक्स की वीकली एक्सपायरी चल रही है और बहुत सारे लोग सेंसेक्स में ट्रेड लेना पसंद करेंगे। हालांकि सेंसेक्स और निफ्टी की ऑलमोस्ट जो Analysis होगी वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आइडेंटिकल होगी क्योंकि सिर्फ थोड़ा सा ही अंतर आता है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे ट्रेड लिया जा सकता है। I hope कि आपको कुछ सीखने को मिला हो। अगर सीखने को मिला हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा गाइज, और हाँ शेयर भी कर दिया कीजिए क्योंकि ये एल्गोरिदम जो इन लोगों का यूट्यूब का है और इंस्टाग्राम का है वो शेयर के माध्यम पे ही पुश करता है। तो जितने ज़्यादा शेयर्स होते हैं उतने ज़्यादा पुशिंग आती है। तो लाइक और शेयर कर दिया कीजिए। शेयर अपने, अपने ही व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने ही लोगों में शेयर कर दिया कीजिए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा चैनल हम लोगों का ग्रो करे, हम हमारी छोटा सा परिवार जो है थोड़ा और बड़ा हो, तो शेयर जरूर कर दिया कीजिए, उससे हम लोगों का पुश होगा और हम लोग आगे थोड़ा और बढ़ सकेंगे। सो गाइस सीखने को मिला तो सब्सक्राइब कर दीजिए और कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट कर दीजिएगा। हो सकता है मैं अभी आज थर्सडे है, फ्राइडे, सैटरडे, संडे किसी दिन मैं लाइव आऊंगा, लाइव आऊंगा, उस दिन हम लोग बातचीत कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी बात हो, क्लास किस टॉपिक पे लेनी चाहिए, ये सारी बातें हम थोड़ा सा डिस्कस कर सकते हैं आगे दो तीन दिन के अंदर। I will come live and talk to you guys. थोड़ा सा उसमें जो भी डिस्कशन करना होगा, आपके डाउट्स को क्लियर करना होगा, वो मैं करने की कोशिश ज़रूर करूंगा। तो सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, और कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Thank you.